जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पति की दीर्घायु के लिए किया जाता है गणगौर व्रत। जाने इसका शुभ मुहूर्त और पूजा विधि क्या है। चैत्र मास की तृतीया तिथि के दिन गणगौर व्रत किया जाता है। इस दिन माँ पार्वती और भगवान शिव की उपासना करने से भक्तों को शुभ फल की प्राप्ति होती है। ये व्रत माता पार्वती को समर्पित है। इस पर्व को विशेष करके राजस्थान में सबसे ज़्यादा मनाया जाता है। इस खास अवसर पर सुहागिन महिलाएं पति की दीर्घायु और परिवार की सुख शांति के लिए गणगौर का जो पवित्र व्रत है वो करती है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को गणगौर व्रत किया जाता है। ये व्रत माँ पार्वती को समर्पित है और इस व्रत को विशेष करके राजस्थान में जैसा कि बताया ज़्यादा महिलाएं इसको करती हैं और इस खास अवसर पर सुहागिन महिलाएं पति की लंबी उम्र के लिए, परिवार की में सुख शांति समृद्धि के लिए इस व्रत को करती हैं और देवों के देव महादेव और माँ पार्वती की पूजा अर्चना करती हैं। इसके अलावा कुंवारी कन्याएं भी मन चाह वर की प्राप्ति के लिए इस व्रत को करती हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि गणगौर व्रत की डेट क्या है, शुभ मुहूर्त क्या है, पूजा विधि क्या है, इस बारे में आपको ज़रूर से जानना चाहिए। तो चलिए सबसे पहले शुभ मुहूर्त से शुरुआत करते हैं। तो चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि की शुरुआत जो है वो 10 अप्रैल को शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से होगी और इसका जो समापन है वो 11 अप्रैल को दोपहर 3 बजे होगा। सनातन धर्म में उदया तिथि का बहुत ज़्यादा महत्व है और ये कहा जाता है कि उदया तिथि के अनुसार ही व्रत रखना चाहिए, यानी कि जो तिथि उदया तिथि में पड़ती है उसी पर ही व्रत किया जाता है। ऐसे में ये जो गणगौर का व्रत है वो 11 अप्रैल को किया जाएगा। गणगौर व्रत के दिन सुबह छः बजकर उनतीस मिनट से लेकर के आठ बजकर चौबीस मिनट तक पूजा करने का शुभ मुहूर्त है। गणगौर व्रत की पूजा विधि जानना भी बेहद ही ज़रूरी है, क्योंकि बिना पूजा विधि के व्रत कभी भी संपन्न नहीं हो सकता। सही पूजा विधि जानना भी उतना ही ज़रूरी है जितना कि व्रत करना। गणगौर व्रत में ब्रह्म मुहूर्त में उठें, इसके बाद में देवी देवताओं का ध्यान करें और अपने दिन की शुरुआत करें। इसके बाद में स्नान करके साफ वस्त्र धारण करें। ये बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता किसी व्रत में कि आपको नए कपड़े या नए वस्त्र ही पहनने हैं, बस वो धुले हुए और साफ सुथरे होने चाहिए। स्त्रियों को सोलह श्रृंगार करना चाहिए। आप भगवान शिव और माता पार्वती की मिट्टी से प्रतिमा को बनाएं, उन्हें एक चौकी पर लाल कपड़ा बिठा करके उनको विराजमान वहां पर कर दें। इसके बाद में भगवान शिव और माता पार्वती को चंदन, रोली और अक्षत जो है वो अर्पित करें। इस बात का ध्यान रखें कि भगवान शिव को रोली, कुमकुम इसका टीका बिल्कुल भी ना लगाएं, आप उनको चंदन का टीका लगा सकते हैं। माँ पार्वती को सोलह श्रृंगार की चीजें चढ़ाएं। अब दीपक जला करके गणगौर माता की आरती करें और व्रत का संकल्प लें और अंत में विशेष चीजों का भोग लगा करके लोगों को प्रसाद के रूप में उसको वितरण कर दें। इससे जो है वो आपका जो व्रत है वो संपूर्ण हो जाएगा। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।